नमस्कार दोस्तों बहुत-बहुत स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल आश्ट्रो लॉजर जै बाबा में आज हम आप लोगों को बड़े ही अच्छे एक और सस्ते रत्न की जानकारी दूँगा ये एक बहुत ही नायाब हीलिंग क्रिश्टल है और सभी रंगों में पाया जाता है कोई ऐसा प्रकिर्थी का रंग नहीं है जिस रंग में ये इस टोन आपको अपलब्ध न मिल जाए इससे स्पीनल कहा जाता है स्पीनल एक हीलिंग क्रिश्टल है जिसका उपयोग सरीर मन और आत्मा को लाब पहुचाने के लिए किया जाता है यह नकारत मकता को दूर करते हुए अंतर ग्यान और मानसित छमताओं को बढ़ा कर मन की सांती लाता है इस पत्थर में ऐसे गुण भी है जो पिछले जीवन प्रतिगमन चिकित्सा में भी मदद करते हैं इस पीनल को परित्याग विश्वास घात और दिल तूटने से संबंधित भावनात्मक घाओं को ठीक करने के लिए भी माना जाता है दोस्तों इस वीडियो पर अंत तक जरूर बने रहना विश्वास बहुत ही रोचक है और विश्वास नया है इस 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 टोन के बारे में आपको बहुत कम लोग जानकारी दे पाएंगे यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आये हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना जो तिस से जुड़ी कोई भी जानकारी आपको चाहिए या किसी प्रकार का रत्न या रुद्राक्ष चाहिए खरीदना चाहते हैं तो आप हमारे इस नंबर पर कॉल कर सकते हैं वाट्शब कर सकते हैं इस पिनल एक ऐसा पत्थर है जिसका इस्तिमाल आपके जीवन में आने वाली कई अलग-अलग समश्याओं से निपटने में किया जा सकता है अगर आप अपनी मानसिक छमताओं में मदद के लिए किसी पत्थर की तलास में हैं तो यह आपके लिए उप्योगी है अगर आप अपने दिल को ठीक करने के लिए किसी पत्थर की तलास में हैं तो आपके लिए स्पिनल बहुत ही उप्योगी है अगर आप अपने पिछले जीवन प्रतिगमंचिप किच्च किच्चा में मदद के लिए किसी पत्थर की तलास में हैं तो आप के लिए इस्पीनल अत्यन तो उपियोगी है जीवन की यात्रा में एक द्रिढ शाथी की तरह इस्पीनल सक्ती के एक ताने बाने की तरह है जो जुनून को जगाने वाले द्रिढ लाल रंग से लेकर भीतर के असांत समुद्र को सांत करने वाले सांत नीले रंग तक है यह आसा की केरण है आपके लचीलेपन का दरपन है जो आपके जीवन के कच्चे छणों को विकास के अध्यायों में बदल सकता है इसके आलिंगन में अपनी आत्मा को पुनर जीवित कर सकते हैं अपनी रचनात्मक्ता को उन्मुक्त पाएं और अपने मार्ग को इसके अस्थाई प्रकास से रोशन करें इस्पिनल बहुत ही सुंदर होता है और खास करके यह स्री लंका म्यामार यानि की ओल्ड बर्मा तंजानिया मेडागासकर नेपाल और दुनिया बर्के यानि कई सहरों में पाया जाता है लेकिन सबसे बहतर बर्मा और स्री लंका का ही होता है सबसे प्रशिद्ध स्पिनल क्रिश्टल में से एक ब्लैक प्रिंस रुबी है या पत्थर वर्तमान में योनाइटड किंगडम के इंपीरियल स्टेट क्राउं के कलिनन हीरे के ऊपर इस्थित है या पत्थर साही दिवार हमेशा इस्तेमाल करते रहते हैं एक बिशिष्ट उर्जा या सकारात्मक्ता प्राप्त करने के लिए प्रति दिन आपको इस क्रिश्टल का उपियोग करना चाहिए ध्यान के दवरान इरादों या प्रार्थनाओं पर ध्यान के इंद्रित करने के लिए मंत्रों का प्रियोग करते समय आप इस पीनल पत्थर का प्रियोग कर सकते हैं चुनोती पूंड समय के दौरान पहनने के लिए या पत्थर एक ताबीज के रूप में है यदि आप किसी विशेश कार्य से कहीं पर निकल रहे हैं या किसी आप विशेश कार्य में लगे हुए हैं जो बार बार विफल हो रहा है तो आप यदि इस पत्थर का उप्योग कर रहे हैं तो आपको सफलता मिल जाएगी इस पीनल एक ऐसा रतन है जिसका क्रिश्टल हीलिंग का लंबा और समर्दी इतिहास है या एक बहमुखी रतन है जिसका इस्तेमाल सदियों से राजगरानों के धनी लोगों द्वारा किया जाता है और आज भी इस पीनल अपनी सुंदरता और अस्थाइत के कारण एक लोकप्रिय रतन है कई सारीरिक और भावनात्मक उपचार को ये प्रदान करते रहता है हलाकि आपको कभी भी डाक्टर की पेसेवर सला को नजर अंदाज नहीं करना चाहिए फिर भी क्रिश्टल हीलिंग का सहारा ले करके जो दवा आपको काम नहीं कर रही है उसका फाइदा आप उठा सकते हैं और कई लोगों ने पाया है कि इस खुबसूरत पत्थर कायू प्योग करके तेजी से बड़े से बड़े असाध्य रोगों को ठीक कर चुके हैं और इससे जैसे आप गठिया जैसी बीमारी आपके सरीर में जगह जगह सूजन है तो आपको इस्पीनल एक बहुत ही अच्छा उपयोगी पत्थर साबित हो सकता है यहरत्न वाइरल और वैक्टीरियल संक्रमण के इलाज में भी सहायक माना जाता है सारीरिक लाव के अलावा इस्पीनल को छोटी मोटी बीमारीयों में भी काफिस सहायक माना गया है और किसी की मानस्पेशियों में अगर जादा दर्द हो रहा हो तो उन्हें भी यहदारन करके उससे भी लाव लिया जा सकता है जीवन में यदि आप बहुत जादा तनाव से गुजर रहे हैं या आप बहुत जादा खुद को असांत महसूस कर रहे हैं हर छोटी बड़ी बात पर आपको बहुत जादा क्रोध आता है तो आप इस पत्थर की मदद ले सकते हैं आपको बहुत अच्छा रेजल्ट मिलने वाला है स्पिनल को चंक्त्रों को संतुलित करने में भी सहायक माना जाता है यदि आप संदेखन की बाहर महसूस कर रहे हैं तो यह अपको संतुलन और सामंजश्य पाने में मदद कर सकता है ध्यान और ग्राउंडिंग के लिए भी स्पिनल एक सक्तिसाली रतन है या सुरक्षा और ग्राउंडिंग की भावना प्रदान करते हुए ध्यान केंद्रित करने और मन को सांत करने में भी मदद करता है जो लोग योग साधना से जुड़े हैं या जो सीख रहे हैं और उनका ध्यान भंग हो जाता है यदि इस रतन का इस्तिमाल करते हैं तो उन्हें अच्छा लाब होगा या अलग-अलग रंगों में पाया जाता है हर रंग का अपना महत्व है और हर रंग अलग-अलग ड्यक्तियों के लिए बना हुआ है इसका जोंतिसी विश्लेशन करने के बाद ही निश्कर्स निकाला जाता है कि आपको कौन सा रंग सूट करेगा या जिनकी कुंडली नहीं है उनकी परिशानियों के हिसाब से इस चीज को क्लियर किया जाएगा कि आपको किस रंग का स्पाइनल पहनना चाहिए स्पिनल के कुछ अलग-अलग के प्रकार है और प्रत्येक में अपने स्वेंग के उपचार गुन होंगे जो आपके जीवन को लाव पहुचा सकते हैं जैसे की ब्लैक स्पिनल ब्लैक स्पिनल सबसे लोकप्रिय क्रिश्मों में से एक है या सुरक्षा सक्ति और साहस से जुड़ा हुआ है और यह नकारात्म कुर्जा को दूर करने में भी मदद करता है उपरी बाधा में भी सहायक है और खास करके कलर के हिसाब से राहु केतु और सनी जैसे कुरूर ग्रहों को नियंत्रित कर देता है लाल स्पिनल यह बहुत सक्तिसाली रत्न है यह जनून प्यार और उड़जा से जुड़ा हुआ है यह आपके आत्म विश्वास और प्रेनडा को बढ़ाने में मदद करता है गुलावी स्पिनल एक बहुत ही स्त्रिलिंग और रोमांटिक रत्न है यह प्रेम को मलता और करुणा से जुड़ा हुआ है वाउनाओं को सांध करने और मन को सांध करने में भी मदद कर सकता है औरेंज यानी की नारंगी स्पिनल एक बहुत ही खुसहाल और आसावादी रत्न है यह खुसी उत्साह और रचनात मक्ता से जुड़ा है यह आपकी प्रेड़ा और उर्जा के अस्तर को बढ़ाने में भी मदद कर सकता है ग्रिन इस्पिनल एक बहुत ही सांत और ताजगी देने वाला रत्न है यह प्रकिर्ति उपचार और सांति से जुड़ा हुआ है यह आपको प्रित्वी की उर्जाओं से जोड़ने में भी मदद कर सकता है इसका रंग हलके से लेकर गहरे रंग तक भी हो सकता है जितना आप गहराई में जाएंगे रंगों के उतना ही इसका रेट बढ़ते जाता है निला इस्पिनल एक बहुत ही सांत और शांति पूण रखना है यह संचार ज्यान और सत्य से जुड़ा हुआ है यह मन को सांत करने और तनाव और चिंता को कम करने में मदद कर सकता है इसका संबंध शीधा सनी देव से है सनी देव न्याय के देवता है कुंडली के न्यायाधीस है तो यदि सनी प्रसंद तो संसार प्रसंद है वैगनी इस्पिनल भी एक बहुत ही आध्यात्मिक रत्म है यह मांसिक शमता अंतर गयान और आध्यात्मिकता से जुड़ा हुआ है यह आपको अपने उच्छष्वा और आध्यात्मिक छेत्र से जुड़ने में भी मदद कर सकता है इसका भी संबंद राहुकेतो और सनी देव से ही जुड़ा हुआ है जब आप पहली बार अपने इस्पिनल इस्टोन को अपने घर में ले आते हैं तो आप अपनी आत्रा के दोरान इसमें मौझूद किसी भी उड़जा को साफ कर सकते हैं इसके अलावा आप अपने इस्टोन को बार बार चार्ज करते रहिए इसकी सफाई पर ध्यान दीजिए और खास करके असनान के समय कम से कम एक मिनट तक इसे अपने हाथ में पकड़ करके और इसे जल के नीचे रगए पानी की धारा के नीचे रख दीजिए नल के नीचे आप टोटी के नीचे रख देंगे या प्रकिर्ति के जहरने के पास पहुचना हमेशा आसान नहीं है आप घर में फवारे के माध्यम से आप इस पत्थर को चार्ज करते रहें या आपको बहुत अच्छा रेजल्ट देता रहेगा और कभी भी इस पत्थर को धुधला नहीं होने देना चाहिए से हमेशा इसकी साफसफाई का ध्यान रखते रहे आपके लिए यह बहुत कारगर पथर होगा हर रंगों के अपना अपना गुण है अपना अपना सभाव अपना अपना कार है है बड़ा उप्योगी और लावकारी बहोत ही खुबशूरत पत्थर होता है लेकिन खास करके आज की दौर में ब्लेक स्पेनायल ज्यादा उपयोगी माना गया है क्योंकि मांसिक आर्थिक और सारीरिक कष्ट में लगभग 70% लोग जूज रहे हैं तो दोस्तों इसी के साथ वीडियो को समाप्त कर रहा हूं वीडियो के एक लाइक एक कमेंट करना यदि आप चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब कर लेना धन्यवादा